अलो परस्ट दियर, now addition and subtraction, significant figures in addition and subtraction, जैसे 27.8, 1.324, 0.6, ये तीनों मुझे add करने हैं, तो इसको कैसे करेंगे 27.8, 27.8, को हमने लिखा 27.8, ये decimal के first place तक है, three significant figures, okay, 1.324, तो इसको decimal के, जैसे decimal के first place तक है, तो first place तक हम लिखेंगे, तो 1.3, और 0.66, तो 0.6, जो है, ये 5 से ज़्यादा है, तो इसको round rate किया, तो 0.7, तो ये उबराल हो गया, 8, 3, 11, 7, 18, 7, 8, 9, और 2, ये answer हो गया, उसी तरह subtraction में, 12.192 में से subtract करना है 9.7, तो ये point decimal के first place तक है, तो इसमें भी हम decimal के first place तक रखेंगे, ज्यान रहे, 9.7 को subtract कर रहे हैं, 12 point, और first place तक रखना है, आगे 9 है, तो ये, तो इसको 10 कर लिया, तो ये होगे at 12.2, तो 9.7, और एक और question, 1.57 में से subtract करी, 1.55, it is as usual, decimal के 2 प्लेस, decimal के 2 प्लेस, तो हो गया 0.02, क्यों? Each length, एक खासी देखे, each length has 3 significant figures, 1, 2, 3, 1, 2, 3, while difference has only one significant figure, इसमें जो ये difference आया है, इसमें only one significant figure है, पुसी तरीके से, एक और add करने जा रहे हैं, 5.37 into 10 to the power 4 को add करना है, 71461, तो हम क्या करते हैं, इसी order का बना लेते हैं, तो 10 to the power 4, ये हो गया 7.1461, 7.1461, लेकिन यहाँ decimal के 2 प्लेस तक है, decimal के 2 प्लेस तक है, 0.37, तो उसी तरीके से यहाँ पर भी 7.1 और ये 6.5 से ज़्यादा है, एक बला दिया 5, 7.15, इस तरह से subtract करते हैं, addition और subtraction इस तरीके से हम करते हैं, significant figures का,